हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं bathroom के फिटिंग के बारे में। ये फिटिंग आपको मैं वो बताने वाला हूँ जो टाइल्स के बाद लगती है। जो टाइल्स के बाद हम एक्सेसरीज लगाते हैं, उनके नाम क्या होते हैं, कौन सी चीज़ को क्या बोला जाता है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में आज पता चलने वाला है। अगर आप इस वीडियो में इंटरेस्टेड है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं Rehan Khan और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite YouTube channel electro junction. Video अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज का हमारा ये बढ़िया वीडियो। तो यहाँ पर मैं आपको कम टाइम में ज़्यादा समझाने की कोशिश करूँगा। तो अगर जिन लोगों को नहीं मालूम कि bathroom में कौन कौन सी एक्सेसरीज यूज़ होती है, ये वीडियो सिर्फ उन्हीं के लिए है, वही लोग देखें। अगर जिन लोगों को पता है तो फिर वो ना ही देखे तो बेहतर है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, ये है शॉर्ट बॉडी bib cock. ये शॉर्ट बॉडी जो है तो ये bathroom में तो यूज़ में नहीं आता है, लेकिन टॉयलेट वगैरह में हम इसे यूज़ कर सकते हैं और वॉश एरिया में हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसका नाम है शॉर्ट बॉडी bib cock. अब बात करते हैं हम, ये है लॉन्ग बॉडी bib cock. ये ज़्यादातर bathroom में यूज़ में आता है और ऐसी जगह पर यूज़ में आता है जहाँ पर बकेट वगैरह या कुछ बर्तन वगैरह वहाँ पर लग रहे हैं, तो ऐसी जगह में ये long bib cock, long body bib cock ये यूज़ में आता है। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं ये angle valve कॉक की। तो यहाँ पर angle valve कॉक जो है ये ज़्यादातर gyser के लिए यूज़ में आता है, या कहीं पर अगर हम एक्सटर्नल पाइप वगैरह निकाल रहे हैं और उसको हम हाथ से चालू करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए यूज़ में आता है, या हैंड शावर के लिए यूज़ में आता है, या हैंड faucet के लिए यूज़ में आता है ये bib cock. तो ये bib cock ऐसे कामों में यूज़ में आता है। उसके बाद हम यहाँ पर अगर बात करें तो angle valve कॉक, तो इसमें दो नल होते हैं, इसमें दोनों तरफ से हम पाइप इसको अटैच कर सकते हैं, चाहे इसमें हैंड faucet का करें या जेट का करें। हम ज़्यादातर इसे ये जो है तो ये कमोड के पास में या वॉलंग के पास में यूज़ किया जाता है। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर wash basin का pillar cock. ये है wash basin का pillar cock, long long body में बोला जाता है ये, यानी कि जो इसमें लॉन्ग बॉडी भी होता है और एक शॉर्ट बॉडी भी होता है। तो ये है लॉन्ग बॉडी वाला pillar cock. और अब हम बात करते हैं यहाँ पर wash basin का मिक्सर, यानी कि wash basin में अगर हमारा ठंडा गर्म पानी दोनों आ रहा है तो हम wash basin में मिक्सर, ये वाला मिक्सर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हमारा कहीं ठंडा गर्म पानी किचन में आ रहा है, वहाँ पर सिंक में हमें मिक्सर लगाना है, तो यहाँ पर ये हम ये मिक्सर यूज़ कर सकते हैं। इसे बोला जाता है सिंक मिक्सर। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं हम ये वाला, तो आप सभी लोग जानते होंगे, ये इस, इसको बोलते हैं bathroom का वॉल मिक्सर। ये bathroom में यूज़ में आता है, यानी कि इसे bathroom का वॉल मिक्सर कहा जाता है। उसके बाद में ये है कन्फील्ड वॉल, यानी कि हम अगर कहीं पर जेट का पॉइंट दे रहे हैं और उसको कन्फील्ड ही रखना है तो वहाँ पर हम इसे यूज़ में ले सकते हैं, या हमारे bathroom में मिक्सर वगैरह नहीं लगाना है, हमें डायरेक्ट कन्फील्ड कॉक देना है तो शावर के लिए हम इसे ये यूज़ में ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं तो ये है डाइवर्टर। ये bathroom में यूज़ में आता है। ये डाइवर्टर, इसमें ठंडा गर्म पानी दोनों ही हो जाता है और एक ही नॉब से काम करता है। उसके बाद में यहाँ पर यह है सीपी कैप। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं तो ये है टेफ्लॉन टेप, और ये टेफ्लॉन टेप नल कसने के वगैरह काम में आता है हमें।
उसके बाद में यहाँ पर हम बात करें एक्सटेंशन निप्पल, अगर कहीं पर हमें नल को आगे लेना है या हमारा जो ब्रास एल्बो है वो टाइल्स के काफ़ी अंदर दबा हुआ है और वहाँ तक हमारे नल के थ्रेड नहीं पहुँच पा रहे हैं तो हमें एक्सटेंशन निप्पल वहाँ पर लगाना पड़ेगा। एक्सटेंशन निप्पल अलग अलग साइज़ के हिसाब से आती है, एक इंच, दो इंच, तीन इंच, चार इंच, आप कितनी भी बड़ी वहाँ पर निप्पल ले सकते हैं। अगर नल को आगे निकालना है तो वहाँ पर एक्सटेंड उसको करना पड़ता है, ये एक्सटेंशन निप्पल की वजह से। और यहाँ पर हम बात करते हैं, यह है हेक्स निप्पल। तो इसका यूज़ जो रहता है तो वो ज़्यादातर gyser के लिए यूज़ में आता है। कहीं पर हमें इनलेट पाइप लगाना है तो वहाँ पर हम इसे यूज़ में ले सकते हैं। अब बात करते हैं ये जो है तो ये जीआई का रेड्यूसर सॉकेट है। अगर कहीं पर हमारा जो 20 एम mm वाला ज़्यादातर पाइप होता है या 20 एम mm वाले अगर नल होते हैं या 20 एम mm वाला इनलेट पाइप अगर कहीं हम लगा रहे हैं, ये ज़्यादातर तो यूज़ में नहीं आता है, लेकिन बाय चांस अगर कभी ज़रूरत पड़ जाती है तो इसे जीआई रेड्यूसर सॉकेट बोला जाता है। और अब यहाँ पर हम बात करते हैं हॉट वाटर कनेक्शन पाइप, यानी कि इनलेट पाइप बोला जाता है इसे। ये जो आप पाइप देख रहे हैं इसे इनलेट पाइप बोला जाता है। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं, यह है कमोड स्प्रे और इसे हैंड faucet भी बोला जाता है। तो यहाँ पर अगर हम कहीं हैंड शावर भी बोलते हैं कई लोग, तो यहाँ पर हम इसे अगर यूज़ कर रहे हैं और दुकान वाले को हमें बोलना है तो यहाँ पर हमें हैंड faucet बोलना पड़ेगा या हैंड शावर बोलना पड़ेगा, तो हमें वो निकाल कर दे देगा। यहाँ पर बात करते हैं हम इसे टेलीफोन शावर बोला जाता है, जो कि वॉल मिक्सर में लगता है। इसे टेलीफोन शावर बोलते हैं। वॉल मिक्सर में एक्सटेंशन अगर कहीं पर दिया हुआ है तो वहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं तो ये है शावर हेड। उसके बाद में ये देखते हैं तो ये है शावर आर्म। ये शावर हेड और शावर आर्म दोनों ही अलग अलग होते हैं, लेकिन अगर दुकान पर हम ले रहे हैं तो दोनों ही हो सकता है कि पेयर में आपको मिले, या अगर कहीं हेड है तो आर्म हमें अलग से लेना पड़ेगा उसका। और ये है चेक वाल। और उसके बाद में यहाँ पर ये है पॉपअप वेस्ट कपलिंग। ये पॉपअप वेस्ट कपलिंग ऐसी होती है, अगर हम उसे पुश करते हैं तो वहाँ पर पानी लॉक हो जाता है और रिटर्न पुश करते हैं वो ओपन हो जाता है, यानी कि ऊपर हो जाता है, तो हमारा पानी निकलना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं हम बेसिंग वेस्ट कपलिंग। ये भी बेसिंग में यूज़ की जाती है। अभी ज़्यादातर जो यूज़ हो रही है वो हो रही है पॉपअप। अभी वेस्ट कपलिंग का, सादी वेस्ट कपलिंग का चलन बहुत ज़्यादा कम हो गया है। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं हम, यह है सिंक की वेस्ट कपलिंग। ये किचन में यूज़ होती है, जो किचन का सिंक होता है वहाँ पर ये यूज़ होती है। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये है वेस्टर्न टॉयलेट कमोड। यहाँ पर हम जो कमोड लगाते थे पहले, अभी तो लगभग लगना बंद हो गई है, तो इसे कमोड बोला जाता है। उसके बाद में यहाँ पर अभी ये जो बहुत ज़्यादा चलन में है वन पीस कमोड बोलते हैं इसे। इसमें सिस्टन वगैरह फ्लश वगैरह सब साथ में आता है, इसमें कुछ भी अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं, ये पूरा कंबाइन एक पीस मिलता है, इसलिए इसे वन पीस कमोड बोला जाता है। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करें तो यह है इंडियन टॉयलेट। इंडियन टॉयलेट तो आपने सभी ने देखा होगा, ये इसे बोलते हैं इंडियन टॉयलेट। इसकी भी साइज़ अलग अलग हिसाब से होती है, अठारह इंच तेईस इंच भी होती है, आप अपने चॉइस के हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम बात करें तो यह है वॉल हंग सीट, यानी कि वॉल हंग सीट जो होती है वो दीवार पर लगती है।
एक चेयर ब्रैकेट पर लगती है और एक एलेंकी पर लगती है। इसमें दो तीन मॉडल आते हैं, वो आप शॉप पर जाकर पता कर लीजिएगा। और ये देखते हैं, ये है सिफ्टन, ये लगता है कमोड के साथ में फ्लश के लिए। अगर हम कहीं फ्लश लगा रहे हैं तो हमें हमारे कमोड के साथ में हम फ्लश यूज़ कर सकते हैं। अगर शिफ्ट फ्लश नहीं लगा हुआ है तो वहाँ पर हम सिफ्टन यूज़ करते हैं, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ कमोड के साथ लगता है। वॉलहंग के साथ में मेट्रोपॉल लगता है और कन्फील्ड वाला सिस्टम लगता है। तो ये है मेट्रोपॉल, यहाँ पर हम मेट्रोपॉल देख लेते हैं। तो ये लगता है मेट्रोपॉल कन्फील्ड बॉडी बॉडी होता है, लेकिन ऊपर का जो नॉब रहता है उसका पुश करने का वो टाइल्स के बाहर आया हुआ होता है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कन्फील्ड वाले सिस्टम की तो ये पूरा दीवार के अंदर गया हुआ होता है, सिर्फ हमें बटन ही दिखाई देते हैं फ्लश करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं, ये है गैस गीज़र। गैस गीज़र तो आपने देखा होगा, ये है एक गैस गीज़र और एक है इलेक्ट्रिक गीज़र। उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं wash basin. ये है wash basin, इसमें भी साइज़ अलग अलग होती है। एक महाराजा बेसिंग होता है, सादा बेसिंग होता है, कॉर्नर बेसिंग होता है, टेबल टॉप बेसिंग होता है, बहुत सारे बेसिंग होते हैं wash basin में। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं तो ये है यूरिनल। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें तो ये है बाथ टब। तो लगभग मैंने यहाँ पर सारी ही चीज़ें कवर कर ली है, कंप्लीट कर ली है। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला है, कुछ अच्छा लगा है आपको मेरा वीडियो, तो कमेंट करना ना भूलिए। तो मैं यहाँ पर उम्मीद करता हूँ आपको कुछ ना कुछ आइटम के नाम पता चल गए होंगे। सभी आइटम के जो हम लगाते हैं टाइल्स होने के बाद में, उन सभी के मैंने इस वीडियो में नाम कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या मेरा चेहरा पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, thank you.